सब्सक्राइब कीजिए BeingDOCTOR चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Hey guys, what's up, welcome to BeingDOCTOR। दोस्तों biology MCQ series में हमारा जो आज का जो चैप्टर है वो है biological Classification, जो कि चैप्टर नंबर टू है इलेवेंथ क्लास की biology का, ठीक है। तो बात करेंगे इस चैप्टर से आने वाले मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो हाईली सेलेक्टिव है, ठीक है ना, आने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। प्लस जो है इनमें से कुछ क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए आ भी चुके हैं, तो है ना, इस वीडियो में आपको वो प्रोवाइड करने जा रहा हूँ। और जो है आज, आज आप इस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिए, कोई भी क्वेश्चन मिस मत कीजिए, ठीक है ना। मिस करेंगे नुकसान आपका होगा, तो प्लीज़ पूरे सभी क्वेश्चंस को देखिए अच्छे से, ठीक है। आप एक काम और कर सकते हैं कि यार आप क्वेश्चन देखने के साथ में कुछ अगर आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट निकलता है तो आप नोटबुक लीजिए अपना, वहाँ पर मैंने आपको बता ही रखा है कि पेन और पेन एंड पेपर लेके बैठिए, ताकि उसमें जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट दिखे वो आप नोट कर लें, और नहीं तो आप पोज करके जो है स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हैं, ठीक है। तो ये जो जो क्वेश्चंस मैं बताऊंगा वो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों ही जो हमारे व्यूअर्स हैं उनके लिए है, ठीक है। जो लोग नए हैं हमारे चैनल पर नहीं पता biology biology की जो MCQ Series ये क्या है, तो बता देता हूँ। biology MCQ Series है, इसमें मैं आपको biology के सारे चैप्टर, चाहे वो इलेवेंथ का हो चाहे ट्वेल्थ हो, ठीक है, उसके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो आने की संभावना है पूरी पूरी, ठीक है, बहुत हाईली सिलेक्टेड वो क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन के पे आ जाते हैं हम। तो choose odd one out with respect to features of protist. First option cell structure is eukaryotic, second is largely terrestrial habitat, third one is show locomotion by flagella और cilia, and fourth option is sexual reproduction involve meiosis and fertilization. तो दोस्तों आपको पता है कि प्रोटिस्ट जो होते हैं लार्जली एक्वेटिक होते हैं, तो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट जो है ये ओड वन आउट है, तो इसमें से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकेंड, लार्जली टेरेस्ट्रियल हैबिटेट, क्योंकि जो प्रोटिस्ट होते हैं वो एक्वेटिक होते हैं लार्जली, ठीक है ना। तो इसमें आप हिंदी में भी आप देख सकते हैं, तो आप जल्दी से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड, ठीक है। दोस्तों मैं हिंदी में जो है बोल के नहीं बताऊंगा क्योंकि इससे वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो आप देख लेना पॉज करके, ठीक है। Next question, second question, the mode of nutrition present in Euglena is refer to as. Euglena में जो न्यूट्रिशन का मोड है उसको क्या कहते हैं? Phototrophy first option, second chemotrophy, third option osmotrophy and fourth is mixotrophy. Very important question दोस्तों, पूछा गया है ये क्वेश्चन, आ चुका है NEET में भी आपके, ठीक है। तो फोर्थ जो है ऑप्शन ये सही हो जाएगा मिक्सोट्रॉफी, क्योंकि ये जो है इसमें फोटोसिंथेटिक भी करता है यूग्लिना और प्लस सेप्रोबिक जो न्यूट्रिशन होता है वो भी लेता है, तो मिक्सोट्रॉफिक is correct answer. Hindi में भी आप देख सकते हैं कि यूग्लिना में उपस्थित पोषण की विधि कहलाती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मिक्सोट्रॉफी।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर लेते हैं हम, third third question, an extremely important research tool in genetic and genetics and biochemistry, ठीक है। Option one pink mould, second is blue green mould, third is pin mould and fourth is black mould. तो दोस्तों आप सभी को पता है कि एनसीईआरटी लाइन है जेनेटिक्स एंड बायोकेमिस्ट्री में मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल के रूप में हम न्यूरोस्पोरा को काम में लेते हैं। न्यूरोस्पोरा जो है पिंक माउल्ड कहलाता है, तो pink mould is a correct answer, ठीक है। ये भी क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी बार पूछा चुका है, पूछा जा चुका है। आप हिंदी में भी देख सकते हैं, हिंदी मीडियम वाले, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुलाबी फफूंदी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम, fourth question, site of karyogamy and meiosis in Rhizopus. Rhizopus में जो साइट है कैरियोगेमी की और मियोसिस की वो क्या है? First option zygospore, second option is option is basidiospore, third option is oospore and fourth option is ascospore. Correct answer इसका हो जाएगा जाइगोस्पोर। जाइगोस्पोर में होता है कैरियोगेमी एंड मियोसिस, आपको याद रखना है ये, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आ, हिंदी मीडियम जो है हमारे दोस्त जो है उनसे भी हम बात, ये भी आप देख सकते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा युग्माणु, ठीक है। Fifth question, once the perfect stage of members of Deuteromycetes were discovered they were often move to. आप सभी को पता है एनसीईआरटी डायरेक्ट लाइन है, ठीक है ना। एनसीईआरटी क्वेश्चन और काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है, ठीक है। तो जो है परफेक्ट स्टेज यानी कि ये सेक्सुअल स्टेज की बात कर रहा है, तो ड्यूट्रोमाइसिटीज़ में एसेक्सुअल स्टेज होती है, तो जो सेक्सुअल स्टेज अगर मिल जाती है तो ये often move to ascomycetes and basidiomycetes is correct answer. NCERT direct line है दोस्तों, आप हिंदी मीडियम वाले जो हमारे दोस्त हैं वो आप देख सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ, एस्कोमाइसिटीज एंड बेसिडियोमाइसिटीज। बात कर लेते हैं सिक्स क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। Bacteria is a group of prokaryotic organism which is characterized by seventy S ribosomes, peptidoglycan cell wall, third option is simple structure and complex behaviour, fourth is more than one option is correct. दोस्तों सेवेंटी एस राइबोसोम भी होता है, पेप्टाइडोग्लाइकन सेल वॉल भी होता है बैक्टीरिया में, and simple structure and complex behaviour आप सभी को पता है, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा fourth, more than one option is correct. ये सभी स्ट्रक्चर जो प्रेजेंट होते हैं, हिंदी में भी आप देख सकते हैं, मोर देन वन, एक से अधिक सही है, fourth option. Question number seven पे आ जाते हैं हम। Which of the following bacteria carry out oxygenic photosynthesis by means of a photosynthetic apparatus similar to the eukaryotes, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन है purple sulphur bacteria, green sulphur bacteria, third is cyanobacteria and fourth वो more than one option is correct. इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया में जो है यूकैरियोटिक की तरह फोटोसिंथेटिक अपरेटस होता है जो कि उनको ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस में आ, मदद करता है। जो हिंदी मीडियम से है हमारे वो भी आप देख सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा साइनो जीवाणु।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम, eighth question, how many kingdoms in the Whittaker's classification system include organism with only cellulosic cell wall. तो विटाकर ने जो फाइव किंगडम Classification दिया था दोस्तों, उसमें था Monera, Protista, Fungi, plant and Animalia, ठीक है। इनमें से सेलुलोजिक सेल वॉल होती है एक तो फंजाई की और एक होती है प्लांटे की, ठीक है ना। तो दो जो किंगडम है उनमें सेलुलोजिक सेल वॉल है, तो इसमें ऑप्शन देख लेते हैं थ्री फाइव फोर टू, तो करेक्ट आंसर ही जाएगा टू, ठीक है ना, क्योंकि फंजाई में होता है और प्लांटी में सेलुलोजिक सेल वॉल होती है, ठीक है। Next question, ninth question, most common type of genetic material present in bacteriophage. Bacteriophage में मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ जो जेनेटिक मटेरियल है वो कौन सा है? तो first double standard DNA, single standard DNA, third is double standard RNA and fourth is single standard RNA. तो correct answer is double standard DNA. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपको अच्छे से नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। ये पूछा जा चुका है कई बार। Double standard DNA is correct answer. Question number ten, last question है हमारा, structural and functional features of fungi in endomycorrhiza, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, है ना, पूछा जा चुका है कई बार एग्जाम्स में, इवन RPVT में तो भी पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो structure and functional feature of fungi in endomycorrhiza is, first is extracellular sheath, second is arbuscule, third is Hartig net and fourth is mantle. तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों हार्टिग नेट है, ये आपको नोट डाउन कर लेना, याद रखना है, ठीक है ना, रट लेना है इसको, हार्टिग नेट इसका करेक्ट आंसर है। तो हिंदी मीडियम में भी इसका जो आप देख सकते हैं हार्टिग नेट, ठीक है। तो दोस्तों ये थे कुछ दस क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ठीक है। और आपको जो है इसको अच्छे से करना ही करना है। आप हमारे से जो है नए हैं, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दिए, वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, इसे प्लीज़ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि और भी आपके जो दोस्त हैं, आपके कलीग्स हैं, आपके जो भाई बहन जो भी तैयारी कर रहे हैं उनको जो है इसमें मदद मिले, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।